The live TV, sach sabse age.
नमस्कार, मैं हूं रंजीत झा और आप देख रहे हैं the live TV. नूह दंगा आपको याद होगा, हरियाणा पूरी तरीके से जल उठा था और ऐसे में पुलिस ने जो एक्शन लिया है नूह दंगे को लेकर, उस पर एक भयंकर खुलासा है, खौफनाक सच सामने आया है और पुलिस का चेहरा भी बेनकाब हो गया है। मुस्लिम थ्योरी पुलिस ने गढ़ी थी इस हिंसा को लेकर और इसमें जो जो कांड पुलिस ने किए हैं वो अब मीडिया के सामने है। दैनिक भास्कर ने चौंकाने वाली रिपोर्ट दुनिया के सामने रख दी है। इस रिपोर्ट में बताया गया है कि कैसे बेतहाशा 420 लोगों को गिरफ्तार किया गया, जिसमें दो मुस्लिम युवक के इनकाउंटर का केस काफी सुर्खियों में आया और वो पूरी तरीके से प्लान्ड और पुलिस की रची हुई साजिश थी। मुनफेद और आमिर जैसे युवक को भी गिरफ्तार किया गया था नूह दंगे के 10 दिनों के बाद, और बस गिरफ्तार कर लिया गया। उसके बाद जो इन लोगों ने कुकृत्य किया है वो खुद मुनफेद ने बताए। जबरदस्ती हाथ में तमंचा पकड़वाना, पैर में गोली मारना, और वो बुलेट आज तक उसके पैर में है, ठीक से वो चल नहीं पाता है। ऐसे खौफनाक मंजर सामने आए। हम यहां आपको मुनफेद का बयान, आमिर का बयान और पुलिस का भी बयान सुनाने जा रहे हैं दैनिक भास्कर की रिपोर्ट के हवाले से। नूह दंगा ने पूरे देश का ध्यान अपनी ओर खींचा था कि कैसे एक ब्रजमंडल चौरासी कोस यात्रा निकाली जा रही थी और उस परिक्रमा में इस तरीके के दंगे हुए, जिसके बाद मुसलमानों को टारगेट किया गया, चुन चुन कर मुसलमानों को पकड़ा भी गया, सबको सलाखों के पीछे भेज दिया गया। हालांकि इसमें बिट्टू बजरंगी जैसे लोग भी गिरफ्तार हुए, लेकिन जिस तरीके से मुस्लिम थ्योरी इसमें ढूंढी गई, पाकिस्तान कनेक्शन बताया गया, वैसा कुछ भी नहीं निकला, कोई कॉन्स्पिरेसी नहीं है। पुलिस ने, डीएसपी साहब ने खुद यह बातें दैनिक भास्कर को फोन पर बताई हैं। हम दिखाते हैं पूरी रिपोर्ट आपको, लेकिन उससे पहले द मुस्लिम के ट्वीट को जरा हम पढ़ रहे हैं आपके सामने, फिर आप इस खबर को भी बहुत ही अच्छे से कनेक्ट कर पाएंगे। यहां लिखा हुआ है, मुस्लिम युवक की बनाई पुलिस ने थ्योरी, हरियाणा नूह 31 जुलाई मुस्लिम विरोधी हिंसा की दर्दनाक स्टोरी। मुनफेद को हरियाणा पुलिस ने हिंसा के 10 दिन बाद गिरफ्तार किया और फिर आंख पर पट्टी बांधकर सुनसान जगह ले गए और हाथ में कट्टा थमाकर गोली चलवा दी और फिर मुनफेद के पैर में पुलिस ने गोली मार दी और जब जेल में इलाज चल रहा था तो गोली भी नहीं निकाली। यहां की डॉक्टर ने भी हाथ खड़े कर दिए थे, ऐसा मुनफेद का कहना था। इसी तरह आमिर को भी पुलिस ने गिरफ्तार किया और गोली मार दी।
नूह मुस्लिम विरोधी हिंसा के बाद उल्टा भारी संख्या में मुस्लिम नौजवानों को गिरफ्तार किया गया और जेलों में ठूंस दिया गया और कई नौजवान का एनकाउंटर भी किया गया है। यह देखिए, जो एनकाउंटर वाली बात है वो एक प्लान्ड तरीके से हुआ है। ये कैसे पहले अरेस्ट करना है और फिर मौका वारदात पर ले जाकर उसके हाथ में तमंचा दिलवाना है, फायरिंग करवानी है और फिर उसे लिटाकर उसके पैर में गोली मार देना। ये पुलिस की खौफनाक स्टोरी और भयंकर चेहरा नहीं तो और क्या है। जरा यहां आप सुनिए मुनफेद ने क्या बयान दिए हैं।
उसके बाद में गाड़ी आ गई उनकी बलोरो, उसमें बिठा के मुझे तावड़ू सी आई में ले आए थे वो। फिर मैं उसने हवालात में बंद कर दिया। एक लड़का और था सैकुल मेरे साथ में। तो सुबह पाँच बजे के करीब हमें उठाया था हवालात से। उठाने के बाद में आँखों पर पट्टी बांध दी। पट्टी बांध के गाड़ी में बिठा लिया। गाड़ी में बिठा के वो वहाँ से चल दिए। पहाड़ में ला के उन्होंने एक मेरे हाथ में कट्टा दिया था, उन्होंने गोली चलवाई मेरे पास। गोली चलवाने के बाद फिर मेरे को औंधा लुटा दिया वहाँ पर मोदा, पैर में पकड़ के गोली मार।
तो सुन लिया आपने, बात सिर्फ मुनफेद की नहीं है, आमिर के साथ भी ऐसी ही घटना घटी, उसे भी पकड़ा गया, उसके साथ भी पुलिस ने बर्बरता की, उस, उसका मोबाइल भी छीन लिया है और उसके परिवार वाले इस केस से बाहर निकलने के लिए हाथ पैर मार रहे हैं। सारा पैसा खर्च हो गया है, कर्ज में डूबे हुए हैं, वकीलों को फीस देनी पड़ रही है। जरा सुनते हैं कि यहां आमिर ने क्या सब जानकारी दी है।
आज मेरे पास फ़ोन है लेकिन मेरे फ़ोन को दे नहीं रहे हैं पुलिस वाले। उन्होंने फ़ोन रख रखा है। मैंने बोला है मैंने कि मेरे पास बिल भी है, सब चीज़ है, लेकिन वो नहीं मांग रहे फ़ोन। फ़ोन के पैसे मिल सकते हैं आपके लिए। अब वो पैसा भी नहीं देते फ़ोन को भी नहीं देते मेरे को।
आमिर के पिता बताते हैं कि अब तक इस केस में उनका काफी सारा पैसा खर्च हो चुका है।
तो जी कर्जा से कराए सारा काम। तो वो, हाँ वो हाँ वकील को भी देना पड़ा फाइलों के लिए। आईओ को भी दे देते हैं हज़ार दो हज़ार।
तो सुन लिया आपने, आमिर के साथ भी वही घटना घटी, मुनफेद के साथ भी वही घटना घटी। पुलिस ने एक थ्योरी बनाने के लिए इन लोगों की जान से भी खिलवाड़ कर दिया और इनकी जिंदगी भी खराब कर दी है। किसी के पैर में गोली मार दी गई और को आमिर पर भी गोली चला दी गई। तो यह घटना कहीं ना कहीं नूह दंगे में किसी को बचाने के लिए रची गई साजिश के तौर पर थी। क्या पुलिस ने जानबूझकर बिट्टू बजरंगी तक मामला ना पहुंचे, किसी खास हिंदुत्ववादी संगठन तक यह मामला नहीं पहुंचे, सरकार भी इसमें पाक साफ रहे, मुस्लिम एंगल भी मिल जाए, पाकिस्तान कनेक्शन भी निकाल लिए जाए, बस इसके लिए पुलिस ने पूरे कहानी को घुमाने की कोशिश की। इतने खौफनाक घटना तक को अंजाम दे दिया गया। अब जरा देखिए कि इस घटना के बाद डीएसपी से भी बात करने की कोशिश हुई और उन्होंने कहा कि इन लोगों की कोई भी भूमिका अभी तक स्पष्ट नहीं हो पाई है, न ही कोई पाकिस्तान कनेक्शन अब तक जांच में सामने आ पाया है। सुनिए जरा।
देखिए, उनको पकड़ने के लिए गए तो वो तो क्रॉस फायरिंग आपको पता ही है किस परिस्थिति में हुई थी।
हाँ।
तो वो तो वही है, साधारण चीज़ है, वो उस मुकदमे में वांटेड थे बस।
तो तो उनके खिलाफ कुछ इन्वेस्टिगेशन में सामने आया क्योंकि वो बेल पर बाहर है अभी तो।
नहीं, ऐसा कुछ ऐसा सच नहीं आया कि कोई कॉन्स्पायर्ड हो, वो तो सब केस।
हम्म।
तो सुन लिया आपने, बात सिर्फ इतनी नहीं है, चार स्पेशल टीम बनाई गई थी इस दंगे की जांच के लिए। आज भी नूह का क्षेत्र उतना ही सेंसिटिव बताया जा रहा है, जबकि हम लोगों ने उस वक्त भी रिपोर्ट दिखाई थी कि कैसे उस ब्रजमंडल चौरासी कोस यात्रा के जो श्रद्धालु थे अपनी जान बचाने के लिए मुसलमानों के घर में पनाह ले रहे थे और मुसलमानों ने उनकी रक्षा भी की थी, खाना भी तक भी दिया था, उन लोगों को शरण भी दी थी। इस एंगल को नहीं दिखाया गया। एंगल क्या निकाला गया कि ऐसे ऐसे मुस्लिम लड़कों को पकड़ो, उनका मोबाइल जब्त करो और फिर उन्हें गोली मार दो, उनका एनकाउंटर कर दो। इतना ही नहीं, पुलिस ने जो मोबाइल जब्त किया उसे चार्जशीट में शामिल भी नहीं किया, पुलिस के रिकॉर्ड में उसे मेंशन नहीं किया गया है। और ये पीड़ित या आरोपी कह लें, जो भी इस वक्त पुलिस ने उन्हें बना दिया है, वो मोबाइल मांग भी रहे हैं तो उन्हें नहीं दिया जा रहा है। कोर्ट से भी बातें छुपाई जा रही। इन लोगों को बेल तो मिला है, लेकिन इनकी जिंदगी खराब कर दी गई है। इसके लिए जिम्मेदार कौन है? ये तो बहुत गंभीर सवाल खड़े करते हैं हरियाणा सरकार पर और हरियाणा के इस प्रशासन पर, जिसने गलत तरीके से केस को घुमाने की भी कोशिश की है। कहां मिला कोई पाकिस्तान कनेक्शन और कहां मिला इन मुसलमानों का कोई कनेक्शन? इन्होंने जिन्हें गिरफ्तार किया है, पूछताछ तो उससे भी कर रहे हैं। सोशल मीडिया पर लोगों को भड़काने के लिए वीडियो बनाने वाला बिट्टू बजरंगी हो या मोनू मानेसर हो, ऐसे ही लोग हैं जो माहौल बिगाड़ रहे हैं। लेकिन फंसता है बेचारा मुसलमान। यहां पर इस खबर से तो हमें यही चीजें समझ में आ रही हैं। और उससे भी बड़ी बात यह है कि जो चार स्पेशल टीम बनी उसमें से एक पुलिस अधिकारी से जब दैनिक भास्कर की रिपोर्टर संध्या ने बात करने की कोशिश की तो यह भी बताया गया कि मामला सेंसिटिव है, हम आपको पूरी जानकारी नहीं दे सकते हैं, जांच चल रही है, कुछ ना कुछ तो सामने आएगा, अभी कुछ भी सामने नहीं आया है। तो फिर जांच कितनी लंबी चलेगी? क्यों कोई जानकारी नहीं मिल रही है? फिर क्यों मुसलमानों को बलि का बकरा बनाया गया है? यह सब तो जवाब देना पड़ेगा, क्योंकि आपको याद होगा कि उस वक्त माहौल ऐसा हो गया था कि कई पंचायत प्रतिनिधियों ने लेटर लिख करके यहां तक ऐलान कर दिया कि मुसलमानों को अपने गांव में घुसने नहीं देंगे, अपने पंचायत में घुसने नहीं देंगे। मुसलमानों से ही बैर, मुसलमानों से ही नफरत, ये बहुत खतरनाक खेल चल पड़ रहा है। और हरियाणा में बीजेपी सरकार ना जाने कैसी कैसी साजिशों को बढ़ावा देने लगी है और उनका सिस्टम कैसे कैसे एंगल निकालेगा, समझ से परे है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
The live TV, sach sabse age.